वेल, आपने जब इस वीडियो का थंबनेल देखा होगा तो आपको हो सकता है एक पल के लिए बिल्कुल भी यकीन ना हुआ हो कि सिर्फ 30 सेकंड के अंदर कैसे पता लगाया जा सकता है कि Stocks का प्राइस ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, कौन से Stocks बढ़ने वाले हैं, कौन से नीचे जाने वाले हैं, if you do not know. So आज ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा काम आने वाली है, बिकॉज आज मैं आपको एक निंजा टेक्निक देने वाला हूँ। एक बड़ी सिंपल सी स्ट्रैटेजी, एक बड़ा सिंपल सा तरीका बताऊंगा जिससे आप खुद आइडेंटिफाई कर पाएंगे 30 सेकंड के अंदर कि कौन से Stocks बढ़ने वाले हैं और कौन से गिरने वाले हैं। सो, अब स्टेप बाय स्टेप शुरू करेंगे। I hope you are very excited to learn this, because अगर आप एक्साइटेड हैं, आप सीखना चाहते हैं, तभी टाइम लगाइएगा। और इस तरीके की अगर एक भी पावरफुल वीडियो को आप मिस नहीं करना चाहते, अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए और आप हमें फॉलो कर सकते हैं अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं। आप शुरू करते हैं। सो, हम ये पता लगाने वाले हैं कि कौन सा स्टॉक बढ़ने वाला है और कौन सा गिरने वाला है, बट उसके लिए आपको कुछ चीज़ें, बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए। Then I will start. आप लोगों को पता है कि भैया जब हम लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो हमें कंपनी के फंडामेंटल्स देखने होते हैं, जिसे हम फंडामेंटल एनालिसिस कहते हैं। और जब हम शॉर्ट टर्म के लिए, इनफैक्ट हम ट्रेड कर रहे हैं, तो हम टेक्निकल्स देखते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए भी टेक्निकल्स देखते हैं। बट अगर आप टेक्निकल एनालिसिस की बात करते हैं तो CandlestickPatterns उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अगर हमें एक स्ट्रॉन्ग रिलायबिलिटी दिखती है, हमें स्ट्रॉन्ग CandlestickPatterns दिखते हैं, तो हम अगर ट्रेड करेंगे तो हमारे प्रॉफिट बनाने के चांसेस ज़्यादा हैं। इतना अगर आपको पता है, now you are good to go. तो वो CandlestickPatterns को देखना, इतने सारे Stocks हैं भैया, 4000 से ज़्यादा कंपनीज लिस्टेड हैं, तो अब सबके चार्ट्स देखना तो हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। सिंपली ये पता लग जाए कि कौन से चार्ट्स के अंदर परफेक्ट CandlestickPatterns बन रहे हैं तो हम पैसा कमा सकते हैं, राइट। चलो अब आपको निंजा टेक्निक दे ही देते हैं। So what you are required to do, आपको क्या करना है, आपको सिंपली एक फ्री वेबसाइट के ऊपर जाना है, कोई पेड प्रमोशन नहीं है। Investing.com के ऊपर आप जाएंगे, यहाँ पे मैंने Investing.com खोल रखा है। Now what you are required to do, ये ऑटोमेटिकली जब आप देखेंगे ये यहाँ पे यूएस और यूके का यहाँ पे खुला हुआ है जैसे, but what you are required to do, आपको इंडिया के हिसाब से खोलनी है तो यहाँ पे इंग्लिश इंडिया पे आप क्लिक कर देंगे। आप देखेंगे यहाँ पे निफ्टी 50, सेंसेक्स, बैंक निफ्टी सब आ गया। तो अब ये इंडिया के हिसाब से सेट हो गई है वेबसाइट। अब आपको क्या करना है, बड़ा सिंपली आपको यहाँ पे टूल्स पे क्लिक करना है। जैसे आप टूल्स पे क्लिक करेंगे, दोबारा से आप टूल्स पे क्लिक कीजिए, तो आपको यहाँ पे इन्वेस्टमेंट टूल्स के अंदर stock screener दिख रहा है। आपको stock screener को ओपन कर लेना है। देखो स्क्रीनर्स किस लिए हेल्प करते हैं हमारी, Stocks को पिक करने के लिए, कौन से Stocks को हमें पिक करना है। आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, आप ट्रेड करना चाहते हैं, तो स्क्रीनर आपकी हेल्प करते हैं। अब हम थोड़ा सा नीचे आएंगे, ये सेम प्रोसेस आप अपने फोन में या लैपटॉप में भी कर सकते हैं, तो इट्स वेरी ईजी। तो अब आपको यहाँ पर क्या दिख रहा है, आपको ओवरव्यू में बहुत सारी कंपनीज का नाम दिख रहा है, रिलायंस का दिख रहा है, टाटा का दिख रहा है, बट अभी हमें ओवरव्यू में नहीं जाना। हमने बात करी थी CandlestickPatterns की।
सिंपली यहाँ पे आपको CandlestickPatterns दिख रहे हैं, आप इस पर क्लिक कर दीजिए, लोड होने दीजिए, and then what you will see, आपको ऑटोमेटिकली ये बता देगा कि कौन से Stocks के अंदर कौन-कौन से CandlestickPatterns बन रहे हैं। तो अभी यहाँ पर कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले नाम कि स्टॉक कौन सा है, दूसरा टाइम फ्रेम। अभी डिफॉल्ट टाइम फ्रेम एक मंथ का है, बट अगर आप इंटरडे करते हो तो एक महीने का आप तो देखेंगे नहीं टाइम फ्रेम, आपको 15 मिनट का टाइम फ्रेम चाहिए। I just tell you वो कैसे होगा। यहाँ पे तीसरा आपको दिख रहा है रिलायबिलिटी, उसमें स्टार्स दिख रहे हैं। तो अगर सिंगल स्टार है इसका मतलब है रिलायबिलिटी कमज़ोर है, अगर 3 स्टार है इसका मतलब है कि रिलायबिलिटी ज़्यादा है। तो हम अगर ट्रेड करने वाले हैं और हम Stocks को पिक करने वाले हैं तो जहाँ पे हाई रिलायबिलिटी दिख रही है उन्हें हम पिक करेंगे। फिर पैटर्न कौन सा बन रहा है, आप सबको पता है कि बहुत सारे CandlestickPatterns होते हैं। डोजी होता है, शूटिंग स्टार होता है, हैंगिंग मैन होता है, आपको 3 आउटसाइड अप दिख रहा है, बहुत सारे यहाँ पे आपको पैटर्न्स दिख रहे हैं। आपको ग्रेवस्टोन डोजी यहाँ पे जो है आपको पॉपुलर, अ, CandlestickPatterns के नाम पता होंगे। अगर आप चाहते हैं आप लोग कि इन पैटर्न्स को एक्सप्लेन करते हुए हम अलग से एक डेडिकेटेड वीडियो बनाएं, आप नीचे कमेंट कीजिएगा, will definitely make videos for you. So अगर रिस्पॉन्स आएगा only then I will make videos. तो यहाँ पे आपको ये पैटर्न्स के बारे में जो पॉपुलर पैटर्न्स हैं, I hope उनके बारे में आपको पता होगा। Then आपको यहाँ पे कैंडल बता रहा है कि भाई पैटर्न कौन सा चल रहा है, यहाँ पे बेरिश पैटर्न चल रहा है या बुलिश पैटर्न चल रहा है, ये आपको यहाँ पे मिल रहा है। स्क्रीनर ने आपके लिए इतना आसान कर दिया है। अब यहाँ पे क्योंकि हमने बोला हम अपने हिसाब से देख सकते हैं, यहाँ पे दो चीजें आपको और देखनी है। यहाँ पे ऊपर लिखा है एमर्जिंग पैटर्न्स, जो पैटर्न्स अभी बन रहे हैं। दूसरे कौन से पैटर्न्स आपको दिखेंगे जो कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आप थोड़ा सा नीचे आएंगे so you will see here कि जो पैटर्न्स कंप्लीट हो चुके हैं, जो ऑलरेडी बन चुके हैं। सो आपको एमर्जिंग पैटर्न्स में ही देखना है। अब एमर्जिंग पैटर्न्स के हिसाब से हमें थोड़ा सा कस्टमाइज करने की जरूरत है, तो कस्टमाइज हम कहाँ से करेंगे? सो यहाँ पर आप कस्टमाइज बटन पे क्लिक कीजिए। नाउ आप टाइम फ्रेम अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं। अगर आप इंट्राडे कर रहे हैं आप 15 मिनट का टाइम फ्रेम चूज कर सकते हैं, आधे घंटे का कर सकते हैं, एक घंटे का कर सकते हैं। मान लेते हैं हम एक महीने की जगह एक दिन के टाइम फ्रेम पर देखना चाहते हैं कि कौन से Stocks में अच्छा पैटर्न बन रहा है। अब पैटर्न इंडिकेशन हमें कैसे चाहिए, कंप्लीटेड या इमर्जिंग, चलिए दोनों ही देख लेंगे। इसके बाद टाइप हमें कौन सा चाहिए, आप कहते हो सर बुलिश चाहिए, एंड रिलायबिलिटी ऑब्वियसली आप कहोगे सर हाई रिलायबिलिटी चाहिए, जिसमें हमें देखे कि अच्छा पैटर्न बन रहा है एंड उसकी रिलायबिलिटी भी ज़्यादा हो। सिंपली आप अप्लाई कर दीजिए, आपको अब वन डे के टाइम फ्रेम पे जो भी कंपनीज हैं, अब यहाँ पर आपको दिख रहा है कि एमर्जिंग आपको 3 कंपनीज के अंदर दिख रहा है कि पैटर्न बन रहा है। कौन सा पैटर्न बन रहा है, आपने जैसे बुलिश सेलेक्ट किया था तो यहाँ पे आपको बुलिश दिखा रहा है कि मान लेते हैं एच सी एल टेक में, हिंदुस्तान यूनिलीवर में, सीमेंस में आपको यहाँ पे कौन कौन से पैटर्न दिख रहे हैं, पैटर्न के नाम भी आएंगे। 3 इनसाइड अप दिख रहा है कैंडल, वो भी हमने एक दिन के टाइम फ्रेम पे सिलेक्ट किया हुआ है। सिमिलरली मॉर्निंग डोजी स्टार दिख रहा है और जो कंप्लीट हो चुके हैं वो भी आपको बता रहा है। अब इससे आपका फायदा क्या हो रहा है, आप Stocks को सिलेक्ट कर पा रहे हो। डिपेंड करता है, अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर रहे हो आप मंथली टाइम फ्रेम के हिसाब से जा सकते हो।
अगर आप स्विंग ट्रेडिंग कर रहे हो तो आप डेली या वीकली आप अलग अलग टाइम फ्रेम्स को सेलेक्ट कर सकते हो कि आपको किस टाइम फ्रेम के हिसाब से देखना है कि कौन सा पैटर्न बन रहा है। और अगर आप इंटरडे कर रहे हो पंद्रह मिनट आधे घंटे के टाइम फ्रेम्स पे, you can see the patterns कि पैटर्न्स कौन से बन रहे हैं। इससे कम के अगर टाइम फ्रेम पर आप देखते हो तो फिर आप गलती भी कर जाओगे, क्योंकि फिर आपको जो पैटर्न्स हैं वो स्ट्रॉन्ग रिलायबिलिटी वाले नहीं मिलेंगे। तो रिलायबल पैटर्न्स चाहिए तो कम से कम पंद्रह मिनट से ऊपर के टाइम फ्रेम पे ही आपको देखना चाहिए, in fact even if you are doing intraday. Now ये जो आपको मिला है इंफॉर्मेशन, अब आप इसे ट्राई कीजिएगा Investing.com पर जाके। यहाँ तक पहुँचने के लिए आपको कितना टाइम लगा? अगर आपका इंटरनेट कनेक्शन अच्छा है तो ये 30 सेकंड के अंदर आपका काम हो जाएगा। इन 30 सेकेंड्स यू आइडेंटिफाइड कि भैया 4000 से ज़्यादा कंपनीज लिस्टेड हैं, आपको किस में इन्वेस्ट करना है, किसमें ट्रेड करना है, उसके लिए आपको यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सिग्नल मिल गया। किसी से एडवाइस लेने की जरूरत नहीं पड़ी, कोई टिप्स को फॉलो करने की जरूरत नहीं पड़ी। अब ये आपको यहां से पता लगा, ऐसा नहीं है यहां से पता लगा हमने आंख बंद करके पैसा लगा दिया। इसके अलावा भी you need to see something, and what is that? आपको उस कंपनी का चार्ट को एनालाइज करना पड़ेगा। अपनी एनालिसिस सबसे ऊपर है, तो ऐसा नहीं यहाँ पर देखा अच्छा जी बुलिश सिग्नल दिख रहा है, पैटर्न स्ट्रांग बन रहा है, रिलायबिलिटी ज़्यादा है, जाके पैसा लगा दिया। सीधा चार्ट उस कंपनी को अब आइडेंटिफाई हो गई ना, तीन कंपनी सामने आ गई, उन तीन के चार्ट्स को देखो। उसके साथ साथ आप जितनी अपने जैसा भी आपका सेटअप है अपने हिसाब से आप टेक्निकल एनालिसिस जैसे भी करते हैं, जिस भी सेटअप के हिसाब से करते हैं, आप ज़रूर कीजिए। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं पैटर्न्स को देखते हुए भी, तब भी आप कंपनी की जो भी आप फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं वो ज़रूर कीजिए। आपकी एनालिसिस सबसे ऊपर है एंड इसके बाद ये आपका अपना डिसीजन है कि आप इन्वेस्ट करते हैं, ट्रेड करते हैं। So totally up to you. But आज मैंने आपको बताया कि आप सिर्फ 30 सेकंड्स में एक छोटी सी निंजा टेक्निक का यूज़ करके आप पैटर्न्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, मुझे कैसे पता लगेगा, आप जल्दी से लाइक कर दीजिए। इसके साथ साथ सी आप में से बहुत सारे लोगों का हो सकता है अभी तक ट्रेडिंग एंड डीमैट अकाउंट ना हो, तो डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा। फ्री में अपना डीमैट अकाउंट आज ही खोलिए, जिससे आप Stock Market में इन्वेस्ट कर पाएँ, ट्रेड कर पाएँ। एंड फाइनली अगर आपके कुछ सवाल है आप नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। फेसबुक पे वीडियो को देख रहे हैं फॉलो कीजिए, यूट्यूब पे देख रहे हैं subscribe and click the bell icon. I will see you in the next video. Till that time you share this video जिससे लोगों तक भी वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन पहुंचे, एंड GoSelfMade.